Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी। तो कक्षा 12 भूगोल का जो इंपॉर्टेंट चैप्टर हम देख रहे हैं मानव बस्ती यानी human settlement, उसका एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक आज हम करने वाले हैं जिसको कहते हैं शहरी विन्यास। ठीक है, यानी सेटलमेंट, जो आ, आ, पूरे अर्बन सेटलमेंट का मॉर्फोलॉजी जिसको अंग्रेजी में आप कह सकते हैं, उससे संबंधित है, यानी शहरी विन्यास। जो शहरों के बस्तियां हैं, शहरों के मकान हैं, उनके बनावट का आकार कैसा है, उनके बसावट का हिसाब किताब कैसा है, ये सारी चीजें डिटेल में थोड़ा हम देखने वाले हैं। शहरी विन्यास में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। स्टूडेंट्स, Magnet Brains Hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप घर बैठे कक्षा 6 से 12 तक की वीडियोस बिल्कुल निःशुल्क देख सकते हैं किसी भी सब्जेक्ट की। यानी आप किसी स्टेट बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हो या cbse बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हो, आप घर बैठे बिना किसी पेड सब्सक्रिप्शन के अपना पूरा का पूरा अध्ययन निःशुल्क Magnet Brains Hindi पर कर सकते हैं। यानी एक या दो चैप्टर पढ़ने के बाद यहां कोई पेड सब्सक्रिप्शन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अपनी पढ़ाई को जारी रख सकते हैं। तो इसी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन के साथ शुरू करते हैं आज का ये महत्वपूर्ण सेशन, शहरी विन्यास। अब देखिए, जो शहरों का या क्योंकि ये नगरीय विन्यास, नगरीय अधिवास का ही एक तरह से पार्ट, ये भी पॉइंट है। अब जो नगरों का या शहरों का बसावट या गठन है ना, जो कॉम्पोजिशन कहलाता है, ये हम शहरी विन्यास से इसको जोड़ के चलते हैं और फिर उसका जो पूरा स्वरूप या स्ट्रक्चर बनता है इसको इसमें रखते हैं। मॉर्फोलॉजी, देखिए मॉर्फोलॉजी जो शब्द है आपने भूगोल में और कई बार सुना होगा, जियो मॉर्फोलॉजी है ना। तो जो जमीन के सतह है, इसके नीचे की जो सारी चीजें आपको दिखाई देती हैं, पता करते हैं, पढ़ाई करते हैं, सारी चीजें इसमें इंक्लूड होती हैं। इसी तरह से शहरों के लिए भी इस शब्द का इस्तेमाल किया जाने लगा। हालांकि ये जो मॉर्फोलॉजी या विन्यास शब्द है, ये पहले जीव विज्ञान में या बायोलॉजी में इस्तेमाल किया जाता था। ठीक है, इसकी परिभाषा देते हुए हेंडरसन ने कहा कि यह पौधे और जंतुओं के रूप और संरचना का विज्ञान है। तो जो पौधे और जंतुओं की संरचना होती है उसका विज्ञान इस इस विन्यास को माना जाता था। कैसे फिर भूगोल में भी आ गया। बाद में इस शब्द का प्रयोग अन्य विज्ञान जैसे भूगर्भ शास्त्र, जिसको जियोमॉर्फोलॉजी कहते हैं, भूगोल और अन्य सामाजिक विज्ञानों में किया जाने लगा और फिर यहां भी इसको किया यूज करने लगे। भूगोल में इस शब्द का अभिप्राय प्रारंभ में पृथ्वी के धरातल का रूप, ठीक है, या मानवीय बस्तियों के अध्ययन से लगाया गया। तो फिर पहले पृथ्वी के धरातल और फिर मानव बस्ती का अध्ययन, ये सारी चीजें इसमें इस्तेमाल की गई। एलडी स्टाम्प ने इसकी व्याख्या करते हुए कहा कि यह रूप और संरचना का विज्ञान है, यानी जो भी बस्ती बसेगी उसका क्या रूप है, संरचना उसकी कैसी है, इसका विज्ञान अगर हम अध्ययन करें, इसका विज्ञान देखें तो यह आपको क्या कहलाएगा, शहरी विन्यास कहलाएगा। उस विकास से संबंधित है जो रूप पर प्रभाव डालता है, यह भी एक इंपॉर्टेंट बात है। शहरी विन्यास किस चीज से संबंधित रहेगा, जो डेवलपमेंट या विकास हो रहा है वो कैसे शहरों के शहरों के रूप को चेंज कर रहा है, इस पर बड़ा असर डालता है। जैसे मान लीजिए कि पहले क्या होता था, एक इंडस्ट्री बस गई, इंडस्ट्री के आसपास नगर बस गया। फिर क्या होने लगा, धीरे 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 हमने देखा कि नए नए ट्रेड सेंटर, मॉल्स खुलने लगे, नए नए परिवहन के साधन विकसित होने लगे और उनके साथ फिर शहरों का जुड़ाव होने लगा और शहर दूसरी तरह विकसित होने लगे। मैंने प्रीवियस स्लाइड्स में भी, प्रीवियस वीडियोस में आपको बताया था कि कैसे एक सिटी सेंटर होगा, सिटी सेंटर के आसपास फिर मध्यम वर्ग की कॉलोनी रहेगी, फिर इंडस्ट्रियल एरिया रहेगा, फिर मजदूर वर्ग रहेंगे। तो ये जो विकास होने से शहरों के स्वरूप में परिवर्तन आता है, ये भी शहरी विन्यास से जुड़ा हुआ है, ठीक है। नगर के गठन के अंतर्गत उसके विभिन्न कार्यों के क्षेत्र, ध्यान से समझिए, अब नगर गठन को हम शहरी विन्यास में पढ़ते हैं तो नगर गठन में क्या क्या चीजें आ जाएंगी, विभिन्न कार्यों के क्षेत्र यानी कौन कौन सी आर्थिक क्रियाकलाप वहां हो रही है। मैंने आपको पहले ही बताया कि नगरों के जो आर्थिक क्रियाकलाप हैं वो ज्यादातर द्वितीयक या तृतीयक रहते हैं, यानी विनिर्माण या सेवा क्षेत्र से जुड़े होते हैं। उसमें भी बहुत विविधता है, हमने पढ़ा हुआ है उसको। तो विविधता का मतलब कि जैसे अगर सेवा क्षेत्र है तो परिवहन है, शिक्षा है, पर्यटन है, इस तरह की विविधता है। इसके अलावा नगर के जो बसाए स्थान है कि भाई नगर में कौन से स्थान किस हिसाब से बसे हुए हैं, कहां मध्यम वर्ग बसा हुआ है, कहां पॉश कॉलोनीज हैं, कहां कौन लोग बसे हुए हैं, और उसके कार्य क्षेत्र और इमारतों पर प्रभाव, नगर के आकार पर प्रभाव डालने वाली बातें। तो अगर अगर अलग अलग जगह पर जो लोग बसे हुए हैं उनके क्या कार्य क्षेत्र हैं, कोई उसमें मजदूर वर्ग है, कोई उसमें मिडिल क्लास या वर्किंग सैलरी क्लास लोग हैं। उसके अलावा इमारतों पर इनके कार्य क्षेत्र पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, नगर के बसाव पर मानव के रीति रिवाज और संस्कृति का प्रभाव कैसे पड़ रहा है, ये भी हम देखते हैं। यानी कुल मिलाकर ये जो जैसे दो तीन बातें हैं, कार्य क्षेत्र, उसके अलावा रीति रिवाज, संस्कृति, इनका या इमारतों के आकार, इनके कारण शहरों के बसावट या शहरों के रूप या संरचना पर जो प्रभाव पड़ता है, वो सारी चीजें हम शहरी विन्यास में पढ़ते हैं। अरे बात समझ में? यानी चार, दो चार पांच फैक्टर्स रहेंगे जो फैक्टर हमेशा क्या करेंगे, शहरों की बनावट या उनके आकार या संरचना पर प्रभाव डालेंगे, ठीक है। संस्कृति और रीति रिवाज का प्रभाव, नगर के विभिन्न कार्य क्षेत्रों को पारस्परिक स्थिति का अध्ययन किया जाता है। ये सारी चीजें किसमें की जाती हैं, शहरी विन्यास में की जाती हैं। डिकिंस ने इसे परिभाषित करते हुए बताया कि स्वरूप नगर के प्लान व निर्मित क्षेत्र से संबंधित है। इसका अध्ययन और प्रक्षेपण नगर के विकास, उत्पत्ति और कार्य के संबंध में किया जाता है। तो ये डिकिंस का मानना है, इंपॉर्टेंट है। अब देखिए एक चीज जरूर समझ लेते हैं कि नगर गठन जो है और शहरी विन्यास पूरा है वो किस भाग में डिवाइड किया गया है। तो एक तो आकृति यानी शेप के हिसाब से किया गया है, ठीक है, और एक आपको क्रियात्मक संरचना यानी उसमें आप कह सकते हैं कि कार्य पद्धति के अनुसार, काम करने के अनुसार, या आप कह सकते हैं आर्थिक इकोनॉमिक एक्टिविटीज के आधार पर भी कुछ संरचनाओं को डिवाइड किया गया है। अब देखिए आकृति को देखें तो एक होता है ग्रिड प्रतिरूप, ठीक है, तो अंग्रेजी का शब्द ही है ग्रिड, अब इसको देख लेंगे। त्रियात्मक या त्रिज्यात्मक भी इसको कहते हैं, आप त्रिज्यात्मक मान के चलिए, ठीक है, त्रिज्यात्मक।
एक त्रियात्मक त्रिज्यात्मक प्रतिरूप, एक ग्रिड प्रतिरूप। ये तो हो जाएगा शेप या आकृति के अनुसार। क्या है अभी डिटेल में देख लेते हैं। क्रियात्मक संरचना के अनुसार एक होता है सीमांत क्षेत्र, एक होता है संक्रमण क्षेत्र। क्या है अभी डिटेल में देख लेते हैं। एक केंद्रीय व्यापार क्षेत्र, जैसे हर शहरों में सिटी सेंटर्स जैसे होते हैं, एक औद्योगिक यानी इंडस्ट्रियल क्षेत्र, और एक मध्यम वर्ग का निवास और उपनगर। ये चार पांच तरह के डिवीजन आपको किसी शहर में दिख जाएंगे, आजकल खास करके बड़े शहरों में दिख जाएंगे। तो आकृति के अनुसार हो सकता है वो नगर ग्रिड के हिसाब से बना हो या त्रिज्यात्मक बना हो, और क्रियात्मक संरचना या आर्थिक एक्टिविटीज या इकोनॉमिक एक्टिविटीज के अनुसार हो सकता है एक वहां सीमांत क्षेत्र हो, एक यहां केंद्रीय व्यापारिक क्षेत्र हो, एक मध्यम वर्ग का निवास हो, एक औद्योगिक क्षेत्र हो और एक संक्रमण क्षेत्र हो। अब इन क्षेत्रों का कुल मिला के क्या मतलब है, क्या इसका कंसेप्ट है, इसको भी जरा देख लेते हैं। ठीक है, आइए इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ये इस डिवीजन का। अब देखिए आकृतिक संरचना के हिसाब से इसके अंतर्गत नगरों की स्थिति, आकार तथा प्रतिरूपों का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, नगर अपनी स्थिति और प्रतिरूप के अनुसार भिन्न भिन्न होते हैं। जाहिर सी बात है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, हर नगर अपने प्रतिरूप के अनुसार अलग अलग होगा। ठीक, नगर के सभी भागों में सड़कों का जाल। अब देखिए ये जो मैंने आप, आपको आकृति के हिसाब से बताया उसका सिंपल रीजन है। जैसे मान लीजिए कि कोई अगर ऐसा शहर है जहां हर सड़कें सीधी आ रही हैं, समकोण पर काट रही हैं, फिर सड़कें आ रही हैं ग्रिड से बसी हुई हैं, ये जो नगर बसेगा वो एक तरह से ग्रिड जैसा बसेगा। एक ऐसा शहर है जहां इधर से भी सड़क आ रही है, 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 उसके इर्द गिर्द जो सड़कें जो नगर बसेगा उसका अलग स्वरूप होगा। तो नगर के सभी भाग में सड़कों का जाल, मकानों को बनाना और ऊंचाई आदि का पूर्व निश्चय कर लिया जाता है। नगर के बसावट की स्वीकृति नगर योजना यानी टाउन प्लानिंग इसके अनुसार ही प्रदान की जाती है। प्राचीन समय में ही नगरों की बसावट के दो प्रतिरूप विशेष प्रचलित हैं। कौन कौन से वो प्रतिरूप, प्रतिरूप प्रचलित हैं उसको देखते हैं। एक है ग्रिड पैटर्न। अब क्या है ग्रिड पैटर्न? तो नगरों के ऐसे प्रतिरूप में सड़कें एक दूसरे को समकोण पर काटती हैं, जैसा मैंने अभी आपको बताया, बिल्कुल इस तरह से, ठीक है, समकोण पर सड़कें काटेंगी, जिसमें हमने जो चतुर्भुजी वाला पूरा मामला देखा था उस ये इसमें आ जाता है। हमारे देश में सिंधु घाटी सभ्यता के हड़प्पा और मोहनजोदड़ो नगर की बसावट का यही प्रतिरूप अपनाया गया है। तो आपने कई बार सुना होगा, पढ़ा होगा, 12th के हिस्ट्री में भी देखा होगा कि जो सिंधु घाटी सभ्यता के मोहनजोदड़ो के और हड़प्पा, ये सब जो जो क्षेत्र थे, इनमें जो सड़कें थी वो एक दूसरे को समकोण पर काटती थी, सड़कों के किनारे नालियां हुआ करती थी और एक घर के सामने दूसरे घर नहीं होते थे, बिल्कुल ग्रिड पैटर्न में सारे मकान की बसावट थी। आजकल भी कई ऐसे नगर हैं जो इसमें दिखाई पड़ते हैं। न्यूजीलैंड के पामस्टर्ड, नॉर्थ मलेशिया में टैपिंग पिरोक, जयपुर नगर, ये सारे यहाँ पर देखे जाते हैं। तो ये मैप में भी आप न्यूजीलैंड का एरिया देख सकते हैं। तो ये सारे वो महत्वपूर्ण आप कह सकते हैं शहरों के एग्जाम्पल हैं जो ग्रिड प्रतिरूप में आपको दिखाई पड़ते हैं। ठीक, त्रिज्यात्मक प्रतिरूप क्या है? रेडियल पैटर्न। यह प्रतिरूप साइकिल के पहिए के अनुरूप होता है। देख रहे हैं आप, जैसे मान लीजिए ये गोल सा है, एक सड़क इधर से आई, एक सड़क इधर से आई, ऐसे ऐसे, ठीक, और यहां पर ये नगर बसे हुए हैं, तो ग्रिड प्रतिरूप है। इसमें नगर की सड़कें तथा रेल नगर के केंद्र से विकसित होकर चारों ओर निकलती हैं। भारत में ऐसे प्रतिरूप चंडीगढ़ और नई दिल्ली में अपनाए गए हैं और इसके अलावा पेरिस आदि में भी इस तरह का प्रतिरूप माना जाता है। तो ग्रिड प्रतिरूप में क्या है, फिर आप समझ लीजिए, इसका विजुअलाइजेशन जरूरी है। जैसे मान लीजिए कोई शहर है, वहां पर एक सड़क ऐसे आ रही है, ठीक, दूसरी सड़क इधर से आके इसको बीच में काट रही है, ठीक है। अब यहां भी सारे मकान बने हुए हैं, यहां भी मकान बने हुए हैं, यहां भी मकान बने हुए हैं, यहां भी मकान बने हुए हैं। तो ये क्या हो जाएगा, ये ग्रिड प्रतिरूप हो जाएगा, ठीक। अब त्रिज्यात्मक में क्या हो जाएगा, मान लीजिए शहर का केंद्र है, एक सड़क यहां से इधर गई है, एक यहां गई है, एक इधर गई है, एक इधर, एक इधर, और यहां पर बीच में सारे क्या हो गए हैं, ये मकान बने हुए हैं, ये पूरा नगर बसा हुआ है, ठीक है, ये मकान बने हुए हैं। तो ये जो हो जाएगा, ये आपका किसका एग्जाम्पल है, त्रिज्यात्मक, ठीक है। ये शहरी विन्यास या नगर विन्यास में महत्वपूर्ण रूप से आप ध्यान रखेंगे, ठीक है जी। अच्छा, तो ये आपको त्रिज्यात्मक समझ में आ गया। अब आगे देखते हैं, अब आते हैं क्रियात्मक संरचना पे, यानी फंक्शनल स्ट्रक्चर पे। तो अभी तक हम किस पे थे, शेप के स्ट्रक्चर पर, शेप के हिसाब से देख रहे थे कि किस तरह के पैटर्न हो सकते हैं। आप फंक्शनल, जो फंक्शन पूरा फंक्शनिंग नगर में हो रही है उसके अनुसार देखें तो किसी भी नगर को क्रियात्मक संरचना की दृष्टि से निम्नलिखित कार्य क्षेत्रों में बांटा जा सकता है। एक केंद्रीय व्यापारिक क्षेत्र, जिसको क्या बोलते हैं, सेंट्रल ट्रेडिंग एरिया, ठीक है। अब देखिए एक चीज समझिए आप, किसी भी बड़े शहर में आप चले जाएंगे, किसी भी शहर में, तो आपको अक्सर एक दो ऐसे मार्केट बताए जाएंगे जो मेन मार्केट होंगे और जहां पर सारी कॉमर्शियल एक्टिविटीज ज्यादातर होती, होती रहेंगी। उसको हम क्या बोलते हैं, केंद्रीय व्यापारिक क्षेत्र बोलते हैं। जैसे आप दिल्ली में चले जाइए तो आपका कनॉट प्लेस मिल जाएगा, लखनऊ में चले जाइए निशातगंज मिल जाएगा, है ना। अलग अलग शहरों में इस तरह के एग्जांपल्स, भोपाल में आप चले जाइए तो आपको न्यू मार्केट जैसी चीजें या सदर बाजार सिटी मार्केट देखने को मिल जाएगा, गुड़गांव में भी ऐसा ही है। तो आपको वो क्षेत्र जो होगा वो उस शहर का सबसे महत्वपूर्ण क्षेत्र होगा, सबसे इंपॉर्टेंट क्षेत्र होगा, जहां पर ज्यादातर व्यापारिक पद्धति अपने आई अपनाई जाएंगी। वह नगर का सर्वाधिक महत्वपूर्ण भाग होता है। इसमें मुख्य बाजार, होटल, दफ्तर, बैंक, सिनेमाघर, अट्टालिकाएं, भोजनालय, ये सब होते हैं और ये नगर के हृदय क्षेत्र में होता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्रियात्मक संरचना, एक हो गया आपका उसमें केंद्रीय व्यापारिक क्षेत्र, तो पहला ये मिलेगा जो हमने पहले टेबल में देखा था। दूसरा क्या देखा था, संक्रमण क्षेत्र। अब ये क्या होता है, जैसे मान लीजिए कि ये सिटी में, ये सिटी का ये केंद्रीय व्यापारिक क्षेत्र है और इसके चारों तरफ एक क्षेत्र फैल जाएगा, ठीक है। अगर ये मान लीजिए सेंट्रल ट्रेडिंग एरिया है तो इसके चारों तरफ ये क्या हो जाएगा, ये संक्रमण क्षेत्र फैल जाएगा, ठीक है। अब यह केंद्रीय व्यापारिक क्षेत्र के चारों ओर फैला हुआ होता है। इसमें हल्के उद्योग और व्यापार की दुकानें होती हैं। सेवाओं की अपेक्षाकृत कमी मानी जाती है। सेवा आपको ज्यादातर यहां मिल जाएगी सेंटर में, लेकिन यहां हल्के व्यापार आपको इसके चारों तरफ मिल जाएंगे। फिर आएगा औद्योगिक क्षेत्र। यह संक्रमण क्षेत्र के किसी एक ओर स्थित होता है। संक्रमण क्षेत्र के साथ साथ मजदूरों की बस्तियां होती हैं। अब जैसे देखिए, इसको भी आप समझ लीजिए, मान लीजिए ये शहर का एक भाग है, तो ये हो गया सेंट्रल ट्रेडिंग एरिया, यानी केंद्रीय व्यापार क्षेत्र हो जाएगा। इसके चारों तरफ फैल जाएगा क्या, संक्रमण क्षेत्र, संक्रमण क्षेत्र। अच्छा, ये क्या डिवीजन हो रहा है, ये क्रियात्मक संरचना हम देख रहे हैं शहरों की, क्रियात्मक संरचना, ठीक। तो ये शहर हो गया, शहर के चारों ओर संक्रमण क्षेत्र हो गया। अब इसी संक्रमण क्षेत्र के किसी एक और क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा औद्योगिक क्षेत्र, औद्योगिक क्षेत्र, ठीक है। और अब यहां पे उद्योग है तो इसमें काम करने वाले मजदूर भी रहेंगे, तो ये मजदूरों की बस्ती भी इसी के आसपास कहीं हो जाएगी, ठीक। इसके अलावा थोड़ा सा और किनारे हंसने पर ग्रामीण क्षेत्र भी शुरू हो जाएंगे। तो ये जो शहरों का पूरा मॉडल देख रहे हैं, ये फंक्शनल या क्रियात्मक संरचना में देखी जाती है। तो यह संक्रमण क्षेत्र के किसी एक ओर स्थित होता है, संक्रमण क्षेत्र के साथ साथ मजदूरों की बस्तियां भी होती हैं, ठीक है। ये शहरों का आपको दिखाई देगा। फिर आपको क्या दिखाई देगा, मध्यम वर्ग का निवास और उपनगर। यह नगर मजदूर बस्तियों के चारों ओर फैला हुआ होता है। उपनगरों की व्यवस्था संयुक्त राज्य अमेरिका से प्रारंभ हुई, जहां हर व्यक्ति के पास एक निजी वाहन होता है। अब देखिए होता क्या है, ये आपका ट्रेडिंग एरिया, ये संक्रमण क्षेत्र हो गया, औद्योगिक क्षेत्र, मजदूर वर्ग। अब इस औद्योगिक क्षेत्र में कुछ मिडिल क्लास वाले लोग भी काम करेंगे, कुछ छोटे भी। तो एक तरफ मजदूर वर्ग हो गए, इधर साथ में आपको क्या हो जाएगा, मध्यम वर्ग का निवास हो जाएगा, मध्यम वर्ग निवास। अब ये क्या है ना, ये एक ही शहर के आसपास सारी चीजें चल रही हैं। फिर इन शहरों के आसपास छोटे छोटे उपनगर बसने शुरू हो जाएंगे। जैसे आप दिल्ली के पास नोएडा देख लेते हैं, गुड़गांव देख लेते हैं, क्या है, उपनगर है। तो ये क्या हो जाएंगे, ये छोटे छोटे उपनगर, उपनगर, ठीक। तो इस तरह से क्या होता है, ये क्रियात्मक संरचना बनाई जाती है, ठीक है जी। अब देखिए, यह नगर मजदूर बस्तियों के चारों ओर फैला होता है। उपनगरों की व्यवस्था अमेरिका से आई है, जहां पर इस तरह के देखिए छोटे छोटे घर और एक वाहन इस तरह आपको दिखाई देंगे। फिर आता है सीमांत क्षेत्र। यह क्षेत्र नगर का बाह्य छोर, छोर होता है। इसमें बड़े बड़े मकान होते हैं जिनमें उच्च वर्ग के धनी लोग रहते हैं, ठीक। इसमें जनसंख्या का घनत्व कम होता है, यह प्रदूषण से भी मुक्त होता है। प्रायः सीमांत क्षेत्र समीपवर्ती ग्रामीण क्षेत्र में होते हैं। आपने एक नाम सुना होगा फार्म हाउसेस, फार्म हाउसेस या रिजॉर्ट्स। तो ये बड़े बड़े घर क्या होते हैं, शहर से दूर होते हैं। जैसे मान लीजिए कि ये आपने देख लिया, ये ये पूरा व्यापार औद्योगिक सारा केंद्र है, और दूर थोड़ा शहर के बाहर ये क्या हो जाएंगे, ये बड़े बड़े ये आपको क्षेत्र मिल जाएंगे, जो क्या होंगे, पॉश इलाके कहे जाते हैं, तो ये सीमांत क्षेत्रों का इंपॉर्टेंस है। अब यह क्षेत्र नगर का बाह्य छोर होता है और बड़े बड़े मकान होते हैं, उच्च वर्ग के धनी लोग रहते हैं, जनसंख्या के घनत्व तो कम होता है, ये बात ध्यान रखिए। धनी लोग रहेंगे, फार्म हाउसेस बड़े बड़े बना के रहेंगे, तो यहाँ पे घनत्व या डेंसिटी जो होगी पॉपुलेशन की वो कम रहेगी। यह प्रदूषण से मुक्त होता है और प्राय सीमांत क्षेत्र समीपवर्ती ग्रामीण क्षेत्र के आसपास होते हैं। आप जैसे आप किसी बड़े शहर में जाइए आपको ऐसा अक्सर मिल जाएगा। आप दिल्ली की तरफ जाइए तो दिल्ली गुड़गांव के बीच में आपको पूरा ना कृषि वर्ग वाला थोड़ा सा एरिया मिलेगा और वहां पर फार्म हाउसेस बड़े बड़े बने हुए हैं, जो वहां पे जो बड़े बड़े धनी वर्ग के लोग हैं रहते हैं, और किसी भी शहर में मिल जाएगा। जो बड़े बड़े लोग रहेंगे वो खास करके शहर के बीच में इतना जगह नहीं होगा कि बड़ा फार्म हाउस बना सके, तो शहर के बिल्कुल बाहर क्या करते हैं, इस तरह का क्षेत्र बनाते हैं, तो इनको हम सीमांत क्षेत्र कहते हैं, मार्जिनलाइज्ड एरिया जो होता है। अब एक कॉन्सेप्ट है बृहत नगरों का, ठीक है, मेगा सिटीज जिसको कहते हैं। तो बृहत नगर क्या है? वो बड़े शहर जो दुनिया में जिनका अपना अलग नाम है, जिनको आप नाम से पहचान सकते हैं। बाकी इसकी इसकी विशेषताएं तो हम देखेंगे, लंदन, ब्यूनस आयर्स, ऐसे बड़े बड़े देश जिसमें जनसंख्या लगभग एक करोड़ से ज्यादा पाई जाती है, ठीक है। आइए देखते हैं जरा सा। बृहत नगर वे नगर हैं जिनकी जनसंख्या एक करोड़ लोगों से अधिक है, जो प्रारंभिक महानगरों की श्रेणी में आते हैं, ठीक है, दस मिलियन के आसपास। कुछ परिभाषाओं के आधार पर उन नगरों को मेगा सिटीज की श्रेणी में रखा गया है जहां जनघनत्व तो 2000 प्रति व्यक्ति पर किलोमीटर होता है। तो कुछ को अब देखो, मैंने आपको शुरू में बताया था कि जो शहरों में समस्या ये है कि दुनिया के अलग-अलग भागों में अलग-अलग मान्यताएं और परिभाषाएं हैं। जैसे भारत में 5000 की जनसंख्या नगरों के लिए मानी गई है, अमेरिका में 2000 पे मान लेंगे, कहीं पर 400 प्रति वर्ग किलोमीटर के घनत्व में नगर मान लेंगे, लेकिन मेगा सिटी बृहत नगर की बात आएगी तो जहां 2000 प्रति व्यक्ति से ज्यादा की जनसंख्या घनत्व होगी। बृहत नगर एक महानगर क्षेत्र भी हो सकता है और एक से अधिक या दो या तीन नगर क्षेत्र भी हो सकते हैं, ठीक है। अच्छा, कभी-कभी बृहत नगरों के लिए नगरमाला या मेट्रोप्लेक्स, मेटासिटी और मेगालोपोलिस शब्दों का भी प्रयोग किया जाता है। अब ये शब्द क्या अलग-अलग है देख लेंगे। नगरमाला जैसे कई नगरों को छोटे-छोटे को मिलाकर, मेटापोलिस जिसमें बहुत ज्यादा जनसंख्या है। कहीं-कहीं मेटासिटी शब्द का प्रयोग उन नगरों के लिए किया जाता है जिनकी जनसंख्या दो करोड़ से अधिक है, तो उनको मेटासिटी, जैसे दिल्ली मेटासिटी बनने वाली है। अब दुनिया के कुछ मैंने बृहत नगरों का एग्जाम्पल आपको जनसंख्या के हिसाब से ले लिया, इसको आप देख लीजिए। जैसे टोक्यो, इसकी आप जनसंख्या देख लीजिए कितनी हो जाएगी, तीन करोड़ से ऊपर हो जाएगी। दिल्ली आप देख लीजिए, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़, दो करोड़ से ऊपर हो गए। संघाई का आप देख लीजिए, तो ये मुंबई, बीजिंग, ब्यूनस आयर्स, कोलकाता, ये जनसंख्या के अनुसार 2019 की जनसंख्या है। अगर आप 2011 की जनगणना देखें तो दिल्ली अभी दो करोड़ तक नहीं पहुंची थी, लेकिन ये 2019 के हिसाब से जो निकाल लिया गया आंकड़े, ये आपको दिखाई पड़ेंगे कि दुनिया के अलग अलग ये मेटा सिटीज या बृहत नगरों की व्याख्या है जो आप जनसंख्या के हिसाब से देख सकते हैं। जनरली दो करोड़ के आसपास की जनसंख्या को इसमें रखा जाता है, ठीक है जी। अब जैसे जो 2000 प्रति वर्ग किलोमीटर का जनसंख्या घनत्व है, तो दिल्ली में जनसंख्या घनत्व करीब 11000 है, है ना। एग्जाम्पल के थ्रू आपको बता रहा हूं, 11000 लोग प्रति वर्ग किलोमीटर में रह रहे हैं, तो आप समझ सकते हैं कि कितना ज्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी है वहां। तो ये मैंने कुछ उदाहरण आपके ले लिए हैं। रियो डी जेनेरियो जो ब्राजील की राजधानी है, Manila Philippines, Lahore. Rio de Janeiro आपको पता है कि बहुत ही फेमस सिटी है जहां पर अर्थ समिट और पर्यावरण से संबंधित समिट हुए थे, तो इसको आप ध्यान रखेंगे, ठीक है।
तो ये मुझे आपको पूरी जो नगरीय संगठन में नगरीय शहरी विन्यास है उसको संबंधित जो टॉपिक्स है हमने देखे। आ, उसके पहले हमने वर्गीकरण सारे देख लिए थे। शहरी विन्यास से कुल मतलब आकृति और संरचना से है, ठीक है, कि उस शहर का जो पूरा संगठन या स्वरूप है वो किस तरह बना हुआ है। तो कुछ शेप पर आधारित है जिसमें हमने त्रिज्यात्मक भी देखा, ग्रिड भी देखा, और कुछ चीजें वहां की फंक्शनल या क्रियात्मक तौर पर जैसे सीमांत क्षेत्र, औद्योगिक क्षेत्र, इस तरह से बसे हुए हैं। तो I hope कि ये सारे आपको छोटे छोटे कंसेप्ट समझ में आ गए होंगे। इससे संबंधित कोई अगर आपको कंफ्यूजन या पॉइंट्स हैं तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। एक बात का और ध्यान रखेंगे स्टूडेंट्स कि मैग्नेट ब्रेन्स की अपनी वेबसाइट भी है magnet brains dot com, ठीक है। इस वेबसाइट पर आकर आप cbse Hindi medium select करके class 12 सेलेक्ट कर सकते हैं और फिर मेरे साथ इतिहास, राजनीति विज्ञान, भूगोल और अर्थशास्त्र जैसे महत्वपूर्ण विषयों को बिल्कुल आसानी से आप खत्म कर सकते हैं, ठीक है। यहां आप जैसे ही वॉच now करेंगे आपको क्या क्या चीजें मिल जाएंगी, पूरे सिलेबस का आपको क्या मिल जाएगा, कंप्लीट चैप्टर रिवीजन मिल जाएगा। इसके अलावा हर चैप्टर का एक छोटे छोटे टॉपिक वाइज वीडियो जैसे अभी हमने किए उस तरह के मिल जाएंगे, एमसीक्यूज ncert सॉल्यूशंस मिल जाएंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी आपको यहाँ पे आसानी से मिल जाएंगे। और सबसे प्रमुख बात यह है कि आप यहाँ बिल्कुल विषय सूची से लेकर आखिरी तक का सिलेबस कवर कर सकते हैं। और हाँ, ये 100% निःशुल्क है क्योंकि Magnet Brains Hindi पर कक्षा 6 से 12 तक की पूरा अध्ययन क्या है, बिल्कुल फ्री है। आपको बस क्या करना है, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना है ताकि ज्यादा से ज्यादा वीडियोस आप तक पहुंच सकें और आप अपने पढ़ाई को और ज्यादा स्ट्रांग और आसान बना सकें। ठीक है स्टूडेंट्स, तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना बहुत ध्यान रखिए। Take care, good bye.